हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? गाइस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझ पाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास भी आईकू का Z nine Lite five G device है? जी गाइस अगर आपके पास भी आईकू का Z nine Lite five G device आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम हो रही है, हमारा डिवाइस काफ़ी ज़्यादा स्लो चार्ज होने लगा है, कैसे ठीक करें या मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको कुछ टिप्स एंड सेटिंग सिखाऊँ जिससे आपकी चार्जिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट एंड इंक्रीज हो जाएगी। आपको वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। एंड आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा डिवाइस है अपडेट करने के बाद स्लो चार्ज हो रहा है, ये हमारा मोबाइल है जितना ओल्ड होता जा रहा है चार्जिंग स्पीड उतनी ही डाउन होती जा रही है, या हमारा मोबाइल चार्ज ही नहीं हो रहा है, क्या करें। तो गाइस यहाँ पर आपको वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। सबसे पहले आपको कंट्रोल सेंटर को नीचे करना है और यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका वाईफाई, ब्लूटूथ और आपका लोकेशन ये चार्जिंग करते टाइम ऑन रहते हैं कि ऑफ रहते हैं। भले चाहे चार्जिंग कर रहे हो या नहीं कर रहे हैं, फिर भी ये ऑफ होने चाहिए। ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाते हैं और आपके बैकग्राउंड में रन करते हैं, जिससे आपकी चार्जिंग स्पीड को काफ़ी ज़्यादा डाउन कर देते हैं। एंड किसी यहाँ पर कुछ लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं, अपने मोबाइल के डाटा को ऑन करके मोबाइल को चार्ज पर लगा देते हैं। तो ये भी गलती आपको नहीं करनी है। हमेशा आपको अपनी मोबाइल के डाटा को ऑफ करके ही मोबाइल को चार्ज पर लगाना है। उसका आपका मोबाइल का डाटा ऑन होने से आपको पता है आपका मोबाइल एक तरह से ऑनलाइन मोड में आ जाता है, चार्जिंग स्पीड डाउन हो जाती है पूरी तरह से। तो इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है, मोबाइल का डाटा ऑफ होना चाहिए तभी मोबाइल को चार्ज पर लगाना है। Then आपको आना है बैक। एंड गाइस यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा, पता नहीं आप इस वीडियो को कब देख रहे हैं, हो सकता है कभी भी नेक्स्ट ईयर या कभी भी देख रहे हों, जुलाई जून अगस्त ऐसे टाइम पे देख रहे हो, हो सकता है गर्मी का टाइम हो काफ़ी ज़्यादा, उस टाइम में आपका मोबाइल चार्ज ना हो रहा हो। आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, कितनी भी फास्ट चार्जिंग को कोई भी मोबाइल सपोर्ट करता हो, अगर गर्मी का सीजन है और आपका लगता है मोबाइल हीट हो रहा है, उस कंडीशन में आपके डिवाइस की बैटरी है वो चार्जिंग को नहीं पकड़ती है, कितनी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट क्यों ना करता हो। तो कोशिश करें मोबाइल को ठंडी जगह चार्ज करें या मोबाइल को किसी कपड़े को भिगो कर निचोड़ के कपड़े को उसमें लपेट के मोबाइल को चार्ज करें, काफ़ी ज़्यादा फास्ट होगा, क्योंकि बैटरी का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हीट होने की वजह से आपका डिवाइस चार्ज नहीं होता। इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर आप गर्मी की वजह से गर्मी के टाइम पे मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है तो then आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट। जैसे किसी किसी भाई का सवाल होता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया चार्जिंग स्पीड डाउन हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पर बताना चाहूँगा, कभी कभी आईकू के डिवाइस में अपडेट के साथ साथ बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट के साथ बग आ गए हैं या अपडेट आने के बाद मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है, आप नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हो। आपको चेक करना है अपडेट वाले सेक्शन में, अगर नेक्स्ट अपडेट भी शो हो रहा है तो उसे आपको फटाक से कर लेना है। हो सकता है वो बग फिक्स अपडेट हो, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे, चार्जिंग स्पीड या चार्ज नहीं हो रहा है, रुकावट आ रही है, तो वो पहले की तरह ही फिक्स हो जाएगी और प्रॉपर तरीके से आपका डिवाइस फास्ट चार्ज होने लगेगा। Then आपको जाना बैटरी पे। जैसे कि यहाँ पर बैटरी पे आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है चार्जिंग सेटिंग। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग पे क्लिक करना है, या फर्स्ट टाइम आओगे तो ऑफ होगी, इसे आपको ऑन कर देना है। अब क्या होगा, आपका मोबाइल है चार्जिंग करते टाइम हीट नहीं करेगा, हीट नहीं करेगा तो फास्ट भी चार्ज होगा, इसे आप ऑन कर देना है। चार्जिंग स्पीड है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज फास्ट हो जाएगी इस सेटिंग को ऑन करते ही। Then आपको आ जाना है बैक। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिलेंगे। कभी कभी क्या होता है हमारे डिवाइस में काफ़ी ज़्यादा लोड हो जाता है, एप्लीकेशन भर जाते हैं। आपको करना एक एक करके सभी एप्लीकेशन को जाना, ये आप फर्स्ट टाइम आओगे तो अंडरस्टैंड या ऑप्टिमाइज होगा, आपको इसे रिस्टार्ट कर देना है, ठीक है।
इसे आपको रीस्ट्रैक पे लगा देना। जैसे आप रीस्ट्रैक पे लगा दोगे ये एप्लीकेशन आपके डिवाइस में फालतू में रन नहीं करेंगे, चार्जिंग में कोई रुकावट नहीं करेंगे, आपका डिवाइस काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा। इस सेटिंग को फॉलो कर लेना है। देन आपको आ जाना है बैक। जैसे कैसे यहाँ पर बैक आओगे, अब आपको करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा फालतू चीज़ों को आपको डिलीट करना है, जैसे कि फालतू के एप्लीकेशन, फ़ोटो, वीडियो, एप्लीकेशन, इन चीज़ों को डिलीट कर देना है। जैसे आप डिलीट करोगे आपकी स्टोरेज क्लीन एंड खाली हो जाएगी, आपका चार्जिंग स्पीड ऑटोमेटिकली फास्ट हो जाएगा। हमारे डिवाइस पर जितना लोड होता जा रहा है चार्जिंग स्पीड उतनी स्लो होती जाती है, इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है। एंड किसी किसी भाई का सवाल होगा भाई हमारी स्टोरेज काफ़ी खाली है, क्या होता है ना, आप जब भी मोबाइल को यूज़ करते हो जंक फाइल वगैरह क्रिएट होती रहती हैं, तो मोबाइल को ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन एंड खाली रखें। दूसरी बात, आपको जाना है एल्बम में, फ़ोटो वीडियो डिलीट करने के बाद या आप पहले से भी करते आ रहे हो, आपको एक और नीचे ऑप्शन मिलेगा रिसेंटली डिलीट, इस पर आपको क्लिक करना है। जो चीज़ आपने डिलीट की होंगी, जब से की होंगी, जब से मोबाइल लिया होगा, फ़ोटो वीडियो वगैरह कुछ भी हो, यहाँ पर आपको दोबारा से देखने के लिए मिल जाएगा डिलीट चीज़, तो यहाँ से भी आपको डिलीट करना है, तभी परमानेंटली डिलीट होंगी, ठीक है। सिंपली आपको जाना है बैक। अब आपकी चार्जिंग स्पीड काफ़ी इनहेंस एंड काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। दूसरी बात, जब भी आप मोबाइल को चार्ज पर लगा रहे हो, जैसे कुछ लोग क्या करते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब, गेम वगैरह जो भी मन में आता चलाते हैं और मोबाइल को चार्ज पर लगा देते हैं। हमेशा आप रिसेंट मेनू पर क्लिक करो, जो चीज़ आपने यूज की है यहाँ से आपको क्लोज ऑल करना है, तभी मोबाइल को चार्ज पर लगाना है। उस कंडीशन में चार्जिंग स्पीड काफ़ी इनहेंस एंड फास्ट हो जाएगी इस सेटिंग को फॉलो करने के बाद। देन आपको करना है, कुछ लोग क्या करते हैं, मोबाइल में गेमिंग करते हैं और मोबाइल हीट हो जाता है, तुरंत ही जाके चार्ज पर लगा देते हैं। उस कंडीशन में आपका बैटरी चार्ज नहीं होता, इस चीज़ का भी आपको हमेशा ध्यान रखना है। बैटरी का टेम्परेचर जितना हीट होगा, भले ही गर्मी हो ठंड हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने गेमिंग वगैरह की है तो पाँच से दस मिनट का वेट करने के बाद ही मोबाइल को चार्ज पर लगाओ, उस कंडीशन में बैटरी का टेम्परेचर कम हो जाएगा और आपकी चार्जिंग स्पीड फास्ट होगी, ठीक है। इस चीज़ का भी आपको हमेशा ध्यान रखना है। देन आपको कोई एप्लीकेशन की वजह से आपको लगता है कि मोबाइल स्लो चार्ज हो रहा है, कोई बड़ा एप्लीकेशन है, आपको उस एप्लीकेशन पर क्लिक करके रख लेना है, ऐप इन्फॉर्मेशन में जाना है। जैसे आप ऐप इन्फॉर्मेशन में जाओगे, यहाँ पर आपकी उसको स्टोरेज में जाना है और क्लियर कैचे कर देना है। जैसे आप क्लियर कैचे कर दोगे, वो एप्लीकेशन है क्लीन एंड रिफ्रेश हो जाएगा एंड आपकी चार्जिंग में कोई भी रुकावट हो रही होगी वो नहीं होगी। तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर ये थी कुछ सेटिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को आप लाइक कर सकते हो। देन चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच अच्छी वीडियो में बस इतना ही।